कॉलेज है, फर्स्ट ईयर है, बीए कर रही है ये, और रूबी की तैयारी भी हो गई है कॉलेज आने की। देखो अब इतनी ईंट यहाँ पर बची हुई है, ये देख सकते हो आप। बाकी हाथों पे ग्लव्स लगा रहा हूँ क्योंकि जो ये वाली ईंट है ना ये बहुत खारी खारी है और जिससे ना उंगलियाँ फट रही हैं भाई। तो चलो भाई माँ भी घास के लिए गई थी जंगल। हो चुकी है एक नई सुबह की शुरुआत। हेलो जी, नमस्ते, स्वागत प्रणाम आपका एक और नई वीडियो में। देवभूमि Uttarakhand के इन खूबसूरत पहाड़ों से, मेरे गांव से अभी लगभग सुबह के साढ़े सात हो गए हैं। बाकी सुबह की शुरुआत भी हो गई है। और सुबह सुबह देखिए जी पहाड़ों के कुछ ऐसे नज़ारे हैं। कल जो हमारा नीचे वाला जंगल है यहाँ नीचे, वहाँ पर आग लगी थी खतरनाक वाली, और रात को आपने वहाँ पर आग देखी होगी, भयंकर वाली आग लगी थी। बाकी आजकल काम पर देखो आप लोग, जो हाथ हैं उनकी हालत देखो ऐसे कुछ हो रखी है। और साथ ही साथ ऊपर पहाड़ों पर धूप भी लगना शुरू हो गई है, ऊपर बर्फीले पहाड़ों पे। इस बारी के मौसम की एक चीज़ मैंने गौर करी है, पिछली बारी अब तक ना एक बारी यहाँ पर बर्फ़ पड़ जाती थी, बारिश लगभग बीच बीच में ना होती रहती थी। और आज देखो बारह तारीख भी हो गई है और अभी तक एक बार भी यहाँ पर बारिश नहीं लगी है। एक दिन थोड़ा बहुत मौसम ख़राब हुआ था, बादल लगे हुए थे, लग रहा था कि कल बारिश होगी होगी, लेकिन बारिश का कुछ नामो निशान ही नहीं था भाई, बिल्कुल नहीं लग रही है। बाकी आजकल ना जो बर्फीले पहाड़ थे ऊपर ऊपर वो भी पूरे सूखने लगे हैं, जैसे रेगुलर धूप हो रही है तो उस वजह से पूरे सूख रहे हैं। कि घर बन रहा है तो ये तो अच्छी बात है कि बारिश नहीं हो रही है, पर जो खेती होती है वो एक बारी बारिश होनी चाहिए, भले एक दो बारी तो बारिश लगनी ही चाहिए, उससे खेती अच्छे ढंग से हो जाती है। और इधर साइड देख सकते हो आप लोग, कल ये वाला काम हुआ था यहाँ पर, जो गैलरी की कंक्रीटिंग थी वो कंप्लीट हुई थी, साथ ही साथ अंदर की जो कंक्रीटिंग है वो भी कंप्लीट हुई थी। चलिए जी अभी आठ ही बज गई है, बाकी रूबी की तैयारी भी हो गई है कॉलेज आने की। अच्छे ढंग से पढ़ना ठीक है। अब थोड़ी देर में अभी तैयार हो गई है। परिवार के एक दो और भी हैं जिन्होंने श्रीनगर जाना है, तो सब ये क्लासमेट ही हैं, सब साथ ही में जा रहे हैं। आजकल ठंडों की छुट्टियां थी तो अभी घर ही में थी, तो अब ये भी चले जाएगी नीचे। और साथ ही साथ बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि रूबी क्या कर रही है, तो रूबी का कॉलेज है, फर्स्ट ईयर है, बीए कर रही है ये। तो ये कर रही है जो हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है श्रीनगर गढ़वाल में, वहाँ से। बाकी कितने महीने हो गए? पाँच पाँच हाँ पाँच महीने हो गए उसको वहाँ गए हुए। तो चलो भाई इनकी तैयारी भी हो गई है। चलो चलो चलो, इतना सामान।
बाय।
हाँ चल ठीक है, ओए अच्छे ढंग से पढ़ना, ठीक है? ठीक है, ध्यान रखना अपना, ठीक है, बाय बाय। श्रीनगर वाले भी चले श्रीनगर की ओर। बाकी इनकी जो ठंडों की छुट्टियां थी वो भी कंप्लीट हो गई है, वो लोग भी चले गए हैं। तो हम भी भैया अब घर के काम पे लग जाते हैं क्योंकि घर का काम ज़रूरी है। अब ये सीधे आएगी फरवरी में, फरवरी 20-22 तारीख को आएगी, करेक्ट एक महीने बाद, एक महीने और 10-12 दिन बाद। तो चलो भाई अच्छी बात है, पढ़ाई भी ज़रूरी है। नौ बज गई है, बाकी धूप भी लग गई है पहाड़ों में और अब थोड़ी देर में काम लगना भी शुरू हो जाता है। जैसे धूप लगती है ना उसके बाद ही काम स्टार्ट होता है, क्योंकि उससे पहले भयंकर वाला ठंडा होता है, लगभग पानी हो गया, सीमेंट का काम है, तो जैसे धूप लग गई उसके बाद ही सही रहता है। बाकी मामा जी भी आ गए हैं काम पे। और अभी एक चीज़ देखो आप लोग, धूप लगने के बाद पहाड़ों के नज़ारे बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। आज देखो धुआं धुआं बहुत कम हो रखा है इस जगह, क्योंकि कल रात आग लगी थी तो इस जगह तो धुआं धुआं है, इस जगह तो धुआं हो रखा है, बट इस जगह देखो आप बहुत प्यारा मौसम हो रखा है। ये जी कामबर वाले भी आ गए हैं, बाकी अब यहाँ पर काम स्टार्ट होने वाला है। अभी भाई नीचे का जो काम है वो भी स्टार्ट हो गया है। बाकी अभी मेरी ड्यूटी पड़ी है यहाँ पर, जो ये ईंट है मुझे यहाँ पर रखनी है और साथ ही साथ ये ईंटें उधर तक ले जानी है जहाँ पर चिनाई हो रही है। तो चलो रखते हैं काम। देखो अब इतनी ईंट यहाँ पर बची हुई है, ये देख सकते हो आप लोग। अब कमी ईंट है तो अब कुछ ईंटें ना मार्केट से और लानी पड़ेगी क्योंकि बहुत कम ईंटें हैं भाई। तो चलिए ये टाइम भी साढ़े ग्यारह हो गया है, बाकी गाय बकरियों को जंगल छोड़ने का टाइम भी हो जाता है। पर मैं लगा हुआ हूँ, जो ये वाली ईंट है ये सब ईंटें मैंने यहाँ पर डालनी है, फिर यहाँ से ये सारी ईंटें वहाँ पर ले जानी है जहाँ पर कमरा बन रहा है। बाकी हाथों पे ग्लव्स लगा रहा हूँ क्योंकि जो ये वाली ईंट है ना ये बहुत खारी खारी है और जिससे ना उंगलियां फट रही हैं भाई। साथ से मैंने फ़ोन पकड़ रखा है ना, उस वाले हाथ की उंगलियां तो ऊपर से फट गई हैं ये ईंट की वजह से, ईंट हो गया और सीमेंट की वजह से, क्योंकि आजकल रेगुलर वही काम होता है और वो काम मैं कम दिखा पाता हूँ क्योंकि कहीं पर फ़ोन रखने में ना डर लगता है क्योंकि आगे पीछे बहुत सारे पत्थर हैं। माँ भी घास के लिए गई थी जंगल, तो माँ भी आ गई है, नीचे भी देख सकते हो। जी दोपहर के खाने की तैयारी भी हो गई है। बाकी यहाँ पर देखो आज बना हुआ है हरा साग हो गया, चावल हो गए और भुनी मिर्च हैं कटे हुए यहाँ पर माल्टे हैं। जी फाइनली हमारा खाना भी कंप्लीट हो गया है और थोड़ी देर पहले यहाँ पर इतना काम हुआ था। जो ये वाला कमरा है ये देखो आप लोग, यहाँ पर जो ईंट की चिनाई है वो होना स्टार्ट हो गई है। ये चार पांच लाइन यहाँ पर भर दी है और दो तीन लाइन यहाँ पर भर दी है। बाकी अभी मेरा काम वही है, ऊपर से ईंट डालता हूँ, फिर यहाँ पर ईंट लाते हैं भाई। और यहाँ पर देखो भाई ईंट भिगा रहे हैं हम लोग। तो आज क्या करेंगे कि इस जगह पर यहाँ पर ईंट लगानी पड़ेगी, बाकी अच्छे ढंग से भिगानी पड़ेगी, फिर सही रहता है। हम दोनों की ड्यूटी पड़ी है यहाँ पर, जो रेत है वो नीचे पर डालनी थी हम लोगों ने।
बाकी ठीक नीचे पे लगे हुए हैं वहाँ पर ईंट की चिनाई करने पे, और हम लोगों ने पाँच कट्टे जो रेत है वो डाली है। बाकी एक कट्टा यहाँ पर से जो सीमेंट है वो मिलाना है और जो ईंट का मसाला है वो तैयार करना है। तो चलो भाई, यहाँ पर जो ईंट का मसाला है वो भी रेडी कर दिया है, यहाँ पर देख सकते हो। बाकी ठीक उधर पे वहाँ पे मामा जी हो गए और बुबा जी लगे हैं ईंट की चिनाई करने पे। आजकल दोपहर का टाइम ऐसा ही चलता है भाई। तो अभी भाई जो इतनी ईंटें हैं ये मैंने यहाँ पे रखी हैं, बाकी थोड़ी देर में इन ईंटों को आगे ले जाना है। आज काम पे ना सर दर्द हो रहा है भाई, पता नहीं क्यों। तो चलिए जी, लगभग छः भी बज गई है। बाकी आज का काम देख सकते हो आप लोग, जो इधर वाला कमरा है इसकी जो ये वाली दीवार है ये लगभग इतना इस पे चढ़ाई हो गई है, और जो ये वाली दीवार है इस पे भी लगभग इतनी चढ़ाई हो गई है। और यहाँ पर देख सकते हो आप लोग, सारी जो ईंटें हैं ना यहाँ पे, ये पूरी मैंने शाम के टाइम पे पूरी भिगा दी थी अच्छे ढंग से। बाकी जिस टाइम पे भी लगा रहे हैं वहाँ पर एक बार यहाँ पर भिगा रहे हैं और फिर उसके बाद लगा रहे हैं, तो एक बारी इन पे भी अच्छे ढंग से यहाँ पर तराई हम लोगों ने कंप्लीट कर दी थी। और आज तो मैंने जो यहाँ ठीक पीछे वाली दीवार है किचन के, यहाँ पर भी लगभग तराई करी थी। तो ये देखो भाई, मैन जो लोग पूछ रहे थे ना कि बेसिकली अभी तक लोगों को समझ नहीं आया है कि क्या क्या हुआ है, तो यहाँ पर हमारा पुराना किचन था इस जगह पर। ये देखो आप लोग, इस जगह पर पुराना किचन था और यहाँ पर पूरे एक कमरे की जगह थी। तो यहाँ पर एक कमरा बन रहा है और जो वो स्टोर रूम था उसके ठीक ऊपर में देखो आप लोग, तो एक कमरा वहाँ पर बन रहा है। भले वो कमरा छोटा है, तो ये ये जो कमरा है, ये जितने ये चार कमरे हैं ना पूरे दस बाय दस के, तो वैसे बन रहे हैं पूरा। तो ये चीज़ है। बाकी भैया जो सीमेंट के यहाँ पर बर्तन थे वो भी मैंने सारे धो दिए थे अच्छे ढंग से। यहाँ पर देख सकते हो, कुछ यहाँ पर हैं, कुछ यहाँ पर हैं। और शाम के टाइम पे उतनी ज़्यादा वीडियो नहीं बन पा रही है क्योंकि क्योंकि काम पे बिजी हैं। आज तो एक लड़का भी नहीं आया था, तो उस वजह से जो काम था उसका बर्डन थोड़ा ज़्यादा हो गया था। कल तक जैसे सब लेते थे तो उस टाइम पे जो काम है ना वो उस हिसाब से बढ़ जाता था थोड़ा थोड़ा, बट आज ना काफ़ी हुआ और उस वजह से कमर दर्द होना स्टार्ट हो गया है। वैसे ही मेरी पहले से कमर दर्द है और फिर से कमर दर्द होना स्टार्ट हो गया है। और साथ ही साथ आज रूबी भी कॉलेज के लिए चली गई है। बाकी अंदर पे चलते हैं, खाना बन रहा है यहाँ पे। और देखिए जी, खाना बनने की तैयारी स्टार्ट हो गई है। चलिए जी, रात का खाना भी हम लोगों का कंप्लीट हो गया है। बाकी आज की वीडियो ना काफ़ी छोटी रही, तो काम पे ना वीडियो बहुत कम बन पाती है, क्योंकि लगभग हम लोग काम पर लगे ही रहते हैं, तभी ईंट लाना हो गया, तभी कुछ तभी कुछ। तो चलिए जी, इस वीडियो को भी बस यहीं पर क्लोज करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी ज़रूर जाना। बाकी मिलते हैं आपको अगली किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना ध्यान रखिए। Bye bye.